हे गाइस, देखिए आज हम Yes Bank के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। देखिए मैं Yes Bank के बारे में ज़्यादातर वीडियो नहीं बनाता, सही है, क्योंकि Yes Bank के बारे में मैंने बहुत सारे वीडियोस बना रखे थे और बहुत ज़्यादा मैं वीडियो बनाता था, तब लगभग Yes Bank गिरना स्टार्ट कर रहा था, सही है। तो लगभग 237 का प्राइस में मेरे चैनल पर बता दिया गया था बेचने के लिए और मेरे जितने क्लाइंट वगैरह थे सबको बोल दिया गया था बेचने के लिए, क्योंकि उस टाइम का माहौल और सिचुएशन इंटरनल जो न्यूज़ होती है वो सब देख के आपको बताया गया था और उसके बाद भी Yes Bank बहुत ज़्यादा गिरना स्टार्ट हुआ, सही है। और मैं आपको बताना चाहता हूँ बहुत सारे लोगों ने आपको ये स्टॉक को 150 पे भी बाय करने के लिए बोला होगा, 100 पे भी बाय करने के लिए बोला होगा, 50 रुपीज़ पे भी, और लगभग आज के रेट पे 20 रुपीज़ में भी। तो ये क्या बात हुई भाई? नहीं नहीं, ये क्या बात हुई मतलब बताओ। हंड्रेड पे फाइव वन फिफ्टी पे भी बोला, हंड्रेड पे मतलब स्टॉक जितना गिर रहा, जितना गिरते जा रहा, गिरते जा रहा बाय करने के लिए बोलो। सोचो जिन्होंने वन फिफ्टी पे खरीदा हुआ उनको कितना बड़ा झटका लगा होगा। मानता हूँ आज के रेट पे ट्वेंटी रुपीज़ के आसपास स्टॉक है, आज जो खरीदेंगे उनको मुनाफा होगा, लेकिन जो लोग वन फिफ्टी से मान लीजिए बहुत सारे लोग तो फोर हंड्रेड से ही वीडियो बनाते जाने, खरीदो खरीदो खरीदो, लेकिन भाई कोई लॉजिक तो होता है ना, कोई तो लॉजिक होता है ना। इसीलिए मैं बहुत कम ही Yes Bank के ऊपर वीडियो बनाता हूँ, क्योंकि कड़वा सच है जो ज़्यादातर लोग आपको नहीं बताते, सही है। आज के डेट में लगभग देखोगे तो एट करोड़ नाइन करोड़ तक जो है शेयर खरीदा जा रहा है, सही है। तो उसके बारे में मैं आपको सच्चाई बताऊंगा। और मेरा एक और न्यू यूट्यूब चैनल है, अगर आप उसको सब्सक्राइब करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको दिया गया है। और वो वीडियो में आपको एक छोटा सा स्टॉक के बारे में बताया गया, लगभग थ्री रुपीज़ का स्टॉक था, लगभग एट हंड्रेड नाइन हंड्रेड के आसपास पहुँच रहा। IT sector का स्टॉक था जो वो माइक्रोसॉफ्ट के साथ पार्टनरशिप किया। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके देखोगे तो आपको खुद से समझ में आ जाएगा, डिस्क्रिप्शन में ऊपर में लिंक दिया गया है। तो सबसे पहले आते हैं भाई देखो Yes Bank के ऊपर। देखिए अब Yes Bank के ऊपर मैंने देखा बहुत सारे लोग फालतू फालतू वीडियो बनाना स्टार्ट किया। बोले भाई फालतू फालतू क्यों बोल रहे हो? अब देखो जो तरीके से बोल डाले हैं उसी तरीके से मैं बोल रहा हूँ। लगभग सेवनटीन रुपीज़ के आसपास है और लोग केवल यहाँ क्वार्टर रिजल्ट देख के भाई पूरा अनुमान लगाए जा रहे हैं, सही है। यहाँ पर बताया जा रहा जो क्वार्टर रिजल्ट में है 151 करोड़ के आसपास जो है स्ट्रॉन्ग प्रॉफिट हुआ है, जिस वजह से ये इंटरेस्ट की वजह से जो भी है इसकी वजह से स्टॉक में काफ़ी अच्छा आपको हलचल देखने को मिल सकती थी, सही है। बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कंपनी को इतना प्रॉफिट है, बहुत सारे लोग तो आपको पीडीएफ दिखाएंगे, क्वार्टर थ्री का आपको पीडीएफ दिखाएंगे। अरे मेरे भाई तुम पीडीएफ दिखा दो या ईडीएफ दिखा दो या टीडीएफ दिखा दो, जो भी दिखा दो, उससे क्या बेनिफिट होने वाला है। लोग बहुत इंटेलिजेंट हैं, वो खुद भी देख सकते हैं। आप थोड़ा यूनिक करके बताओ। तो देखिए मैं आपको बताना चाहता हूँ, Yes Bank के रिजल्ट में कोई ज़्यादा स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग नहीं आया है, ये एक नॉर्मल है, समझ रहे हो ना। आपको मतलब एक छोटी सी चीज़ों को ना एक अफवाह बना के बताया जा रहा है, बस उतना ही। एक मतलब देख लो गुब्बारा में होता कुछ नहीं, लेकिन फिर भी बताया जा रहा है भाई इतना बड़ा था, उतना बड़ा था, उतना बड़ा था। भाई है तो गुब्बारा ही ना, एक छोटा सा बच्चा भी इसको संभाल सकता है, समझ रहे हो ना। तो Yes Bank का जो क्वार्टर थ्री का जो रिजल्ट है वो नॉर्मल है भाई, सही है। नॉर्मल का मतलब नॉर्मल होता है। क्वार्टर रिजल्ट के बाद भी अगर आप देखो स्टॉक में कोई परफॉर्मेंस देखने को मिला क्या, क्वार्टर रिजल्ट से पहले भी देख सकते हो। देखिए क्वार्टर रिजल्ट के पहले आपको झटका देखने को मिल सकता, Market पहले ही नंबर्स को एडजस्ट कर देता, लेकिन आपको कोई चेंजेस देखने को मिला, कोई चेंजेस देखने को नहीं मिला यहाँ पर।
और सबसे कड़वा सवाल मैं आपको पूछना चाहता हूँ, सबसे देखिए मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये इस वीडियो में बहुत सारे नेगेटिव कमेंट भी आएंगे, लेकिन सच्चाई वही है भाई। देखो जो जिस तरीके से देखता है स्टॉक Market को, उसको उस तरीके से ही नुकसान देखने को मिलता है। मैंने लगभग 250 पे बोला, देख, आ, बोला था बेचने के लिए, उस टाइम लोगों ने बहुत ज़्यादा चप्पल फेंका था कॉमेंट बॉक्स में, और भगवान ने उनके घर में चप्पल फेंक दिया, बस बराबर हो गई, सही है, क्योंकि ऊपर वाला सब देखता है भाई, सही है। 250 में जिन्होंने मैंने बोला था मत खरीदो डूब जाएंगे, मैं क्या बोलूँ, मेरे घर में तो चप्पल की बरसात हो रही थी, लेकिन भगवान भी ऊपर से सब देखता है। उनका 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 घर क्या पूरा खानदानी चप्पल से भर दिया गया था। और उसी तरीके से आज ये सेवनटीन रुपीज़ पे बोल रहे हैं। तो एक कड़वा सवाल ये है, कल को क्या अगर Yes Bank डूब जाता है, मान लेते हैं डूब जाता है या नहीं चलता, मान लें डूबेगा नहीं, मैं बोलना चाहता हूँ अगर ये बिजनेस नहीं चल पाता है तो किसको नुकसान होगा, किसको नुकसान होगा? क्या दुनिया में मतलब दुनिया बदल जाएगी, मतलब दुनिया को बहुत बड़ा नुकसान होगा, इंडिया डूब जाएगा, ऐसा कुछ होने वाला है क्या? कुछ भी नहीं होने वाला है। नॉर्मल इतने सारे बैंक है, इतने सारे ऑलरेडी बैंक है ना कि लोग, मैं आपको बताना चाहता हूँ, एक इंसान कमाता टेन थाउजेंड है, लेकिन उसका जो बैंक अकाउंट है ना वो लगभग दस बैंक में खोल के रखा है। क्या बेनिफिट है भाई तुम्हें, क्या बेनिफिट है? वैसे ही आ, इंडिया में देखो तो बहुत ज़्यादा गरीबी है, बोलते तो हैं कि आ, मतलब डेवलपिंग डेवलपिंग, ये I N G से ना मुझे बहुत ज़्यादा नफरत हो गया आजकल। I N G ना डेवलपिंग डेवलपिंग लगाए रखे हैं भाई, कभी तो डेवलप बोला करो यार। ये ना एक छुपा है, मतलब इसके अंदर ना कुछ छुपा है जो हमें नहीं पता सही तरीके से। बताओ भाई, जो टेन थाउजेंड का सैलरी कमाता वो बंदा भी दस जगह अकाउंट खोला, वो कहाँ अपना पैसा रखा होगा भाई? टेन थाउजेंड में से मुझे लगता है कि वो कम से कम तो फोर फाइव सिक्स थाउजेंड तो उसका खाना पीना में ही खर्च हो जाता होगा। क्या बचा? ये दो तीन हज़ार रुपये अगर आप रख दोगे किसी बैंक में तो उसका भला हो जाएगा, कुछ भी नहीं होने वाला। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, बस Yes Bank को इस त-, इसलिए खड़ा करने की कोशिश की जा रही है, दिल्ली से ये फोर्स, दिल्ली से भी ये, अ, उम्मीद की जा रही है, फोर्स की जा रही है कि भाई इसको जो है एमएसएमई के जो छोटे-छोटे बिजनेस करने वाले हैं उनको लोन दिया जाए ईजी तरीके से, ईजी तरीके से। उससे क्या हुआ कि इसका बढ़ेगा। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ मेरे भाई, अगर कल कोई Yes Bank नहीं भी चला तो दुनिया में कुछ नहीं होने वाला, बस लोगों का थोड़ा विश्वास हट जाएगा। इस वजह से आरबीआई इसको सपोर्ट कर रही है और कुछ भी नहीं। मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर ये बैंकिंग सेक्टर नहीं होता ना, कोई और सेक्टर होता ना, तो ये डूब चुकी होती। रिलायंस की जितनी भी कंपनी है, अनिल अंबानी भाई साहब की, डूबी कि नहीं डूबी? डीएचएफएल डूबी कि नहीं डूबी? बहुत सारे आपके सामने, आपके आंखों के सामने कंपनी जो डूब चुके हैं, क्यों नहीं आरबीआई इसको बचा लिया डीएचएफएल को? हाँ, रिलायंस के रिलायंस को, अ, Reliance communication, Reliance capital, Reliance power, ये सारी कंपनी को क्यों नहीं बचाया भाई? क्यों नहीं बचाया? क्योंकि बैंकिंग सेक्टर है, इसलिए इज्जत किया जा रहा और कुछ भी नहीं है। और भाई यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि 151 करोड़ के आसपास जो प्रॉफिट हुआ है, अगर आप देखोगे यहाँ पर 2015 का डेटा दिखाया जा रहा है, तो Yes Bank का जो <coughs> क्वार्टर थ्री का जो नेट प्रॉफिट हुआ था लगभग 30% इसमें आपको जंप देखने को मिला था, 540 करोड़ का मुनाफा देखने को मिला था, 540 करोड़ का मुनाफा देखने को मिला था तब 2015 की बात की जा रही है। और उसके बाद अगर आप देखोगे तो लगभग 882 करोड़ का मुनाफा देखने को मिला था, अप्रॉक्सीमेटली 900 करोड़ का 2016 में मुनाफा देखने को मिला था। क्या आपने नोटिस किया केवल 2015 से 2016 में कितना जंप देखने को मिला? नोटिस किया आप लोगों ने? ये क्वार्टर थ्री का, ये मैंने डेटा खुद से निकाला है। उसके बाद अगर फिर यहाँ पर आप देखोगे तो लगभग यहाँ पर 1000 करोड़ के आसपास मुनाफा होते हुए देखा Yes Bank क्वार्टर थ्री का नेट प्रॉफिट। तो इतना बड़ा बड़ा कंपनी को प्रॉफिट होता था, अभी कितना प्रॉफिट हो रहा है भाई मेरे भाई, कितना प्रॉफिट हो रहा है? तो लगभग 150 करोड़ के आसपास ही है। तो अगर 150 करोड़ के आसपास से देखेंगे, अभी का जो शेयर प्राइस करंट वैल्यू देखेंगे तो वो दोनों सेम है, इक्वल आते हैं। मतलब जिस उम्मीद से लोग करोड़ों शेयर खरीद रहे हैं कि भाई कल को अगर ये मान लेते हैं पचास रुपया हो जाए, सौ रुपया हो जाए, तो प्रॉफिट के हिसाब से, जो कंपनी का प्रॉफिट देखने के हिसाब से है, ये अभी नहीं होने वाला मेरे भाई। ये पचास या सौ रुपये में अभी कन्वर्ट नहीं होने वाला है। Yes Bank का जो रियल प्राइस है वो ट्वेंटी रुपीज़ के आसपास ही है। और हालांकि कम से कम पाँच से दस क्वार्टर रिजल्ट जब तक नहीं आ जाते तब तक ये लगभग मैं आपको बोलूँगा थ्री या फोर हंड्रेड के आसपास जाने की कोशिश नहीं करेगा सही तरीके से। कम से कम तो मैं आपको बोलना चाहता हूँ चार से छः क्वार्टर रिजल्ट तो सही आना चाहिए करके। अब अगर यहाँ पर देखोगे तो Yes Bank जो है ऑफर दे रहा है कि भाई फाइव करोड़ तक ये जो है कोलेटरल के लिए फ्री लोन दे सकता है। तो मैं आपको बोलना चाहता हूँ ये Yes Bank क्या दिखाना चाहता है, Yes Bank क्यों भाई, नहीं नहीं आप पूछो Yes Bank से जाके पूछो यहाँ पर कि भैया फ्री लोन क्यों दे रहे हो इस तरीके से, ये जो भी कोलेटरल वगैरह क्यों दे रहे हो, ये Yes Bank का वीकनेस को दिखाता है। Yes Bank का वीकनेस को दिखाता है कि Yes Bank अब बहुत नीचे गिर चुका है, जिसकी वजह से ये कोशिश कर रहा है कि क्यों कुएं में किसी तरीके से फंस चुका है, तो एक या दो हाथ कहीं तो समझ रहे हो ना, एक उंगली भी अगर कुएं में गिरे हुए हो, अगर कहीं पर फंस जाता है तो आप पानी के ऊपर रह पाओगे केवल एक उंगली की वजह से, क्योंकि पानी का जिस तरीके से वॉल्यूम होता है उसके वजह से बॉडी थोड़ा सा हल्का हो जाता है। उसी तरीके से ये पूरी कोशिश कर रही है कि भाई पब्लिक को किसी तरह तरीके से अट्रैक्ट किया जाए। भगवान करे कि Yes Bank का ये जो स्कीम है वो हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल हो जाए और सारे जितने भी लोगों ने Yes Bank को खरीद रखा है और ऊपर से उम्मीद लगाए बैठे हैं उनको मुनाफा हो जाए यार। नहीं तो मैं आपको बोलना चाहता हूँ अभी जिस तरह देखिए, मैं बस इतना ही बताना चाहता हूँ कि ये जितने भी खबर देखने को मिल रही है और लोग बोल रहे हैं भाई कि स्टॉक बहुत ज़्यादा भागेगा तो सौ दो सौ के आसपास ये नहीं भागने वाला। मैं बस इतना ही बोलना चाहता हूँ, अभी सौ दो सौ के ऊपर नहीं जाने वाला ये स्टॉक, बस मैं आपको इतना ही बताना चाहता हूँ। जब तक कंपनी में आपको मुझे नहीं लगता कि लगभग कम से कम मैं आपको बोलूँ फोर हंड्रेड या सिक्स हंड्रेड के आसपास, सिक्स हंड्रेड करोड़ के आसपास जब तक कंपनी मुनाफा करके नहीं दिखा देगी क्वार्टर रिजल्ट में, तब तक ये लगभग जो है टू या थ्री हंड्रेड को क्रॉस नहीं करने वाला मेरे हिसाब से, मेरा इंपेरिकल है। हो सकता है कि मैं गलत भी हो जाऊँ, जिस तरीके से आपको ये न्यूज़ दिखाया जा रहा है उसके ऊपर मत जाओ भाई, पब्लिक को थोड़ा बहुत नुकसान हो जाता है चारों तरफ से। सही है। तो Yes Bank में ज़्यादातर माल खरीदा जा रहा, लगभग करोड़ों शेयर खरीदे जा रहे हैं, फोर्टी परसेंट तक माल उठाया गया है केवल क्वार्टर रिजल्ट को देखकर। और यहाँ पर देख सकते हैं लगभग करोड़ों में आठ नौ करोड़ का माल उठाया गया। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि Yes Bank में आपको जंप देखने को मिल जाएगा, बीच में सर्किट देखने को मिल जाएगा, बीच में टेंशन की बात नहीं है, सर्किट आपको अपर सर्किट मतलब प्रॉफिट देखने को मिल जाएगा। लेकिन मेरे भाई मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप बड़ा क्वांटिटी खरीदने की कोशिश मत कीजिएगा, बड़ा बड़ा क्वांटिटी खरीदने की कोशिश मत कीजिएगा, क्योंकि ये बैंकिंग सेक्टर है। बैंकिंग सेक्टर का रेशियो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, दस में से आठ स्टॉक आपको जो है नुकसान देने की कोशिश करेंगे, केवल ट्वेंटी परसेंट ही ऐसे स्टॉक होंगे जो आपको प्रॉफिट देने की कोशिश करेंगे, बाकी एटी परसेंट आपको नुकसान देखने को मिलेगा। और अगर आपको गूगल सही तरीके से चलाना आता है तो भाई गूगल तो आपके पास है ही, सर्च करो कि बैंकिंग सेक्टर में कितने सारे कंपनी हैं, कितने बैंक हैं, देख लो कि भाई बैंकिंग सेक्टर में कितने बैंक हैं, हंड्रेड बैंक है, हंड्रेड में से कितने परसेंट बैंक आपको मुनाफा निकाल के दे रहे हैं और पिछले पाँच सालों में से कितने परसेंट बैंकों ने आपको कितना बड़ा मुनाफा दिया आपके सामने। देखो भाई मैं बोलूँ या ना बोलूँ उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, गूगल तो आपके पास है ही नहीं, झूठ बोलने से पकड़ा जाएगा, है कि नहीं है। आप मिनटों में सर्च करोगे आ जाएगा आपके सामने। तो मैं आपको बोलना चाहता हूँ जितने लोगों ने भी उम्मीद लगा के रखा है कि प्रॉफिट देगा, तो ये जो 17 और 20 का है यही रियल है। अगर स्टॉक गिरता भी है तो इतना याद रखो ज़्यादा नहीं गिरावट देखने को मिलेगा, ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा थोड़ा बहुत गिरावट देखने को मिलेगा, बस उतना ही। जैसे कि ये आपको देखने को मिला लगभग वन परसेंट के आसपास, तो ये तो थोड़ी बहुत होती रहती है भाई स्टॉक Market में, सही है। लेकिन इसका जो रियल वैल्यू है वो सेवेंटी के आसपास ही है। प्राइस टू अर्निंग रेशियो के हिसाब से, बुक वैल्यू के हिसाब से, इंट्रेंसिक वैल्यू के हिसाब से, जहाँ से भी आप देखना चाहते हो तो लगभग इसका जो है फिफ्टी टू ट्वेंटी का जो रेंज है वो इंट्रेंसिक वैल्यू के हिसाब से रियल वैल्यू बता सकते हैं आने वाले दिनों में। और ये जो जितने बड़े-बड़े गला फाड़ फाड़ के आपको आर्टिकल वगैरह दिखाया जाता है ना इंटरनेट में, उनका जाके बैंक अकाउंट अगर आप चेक करोगे ना तो वो खुद ही जो है H D F C bank या स्टेट बैंक में अपना अकाउंट ओपन किए हैं। Yes Bank में नहीं होगा उनका अकाउंट अगर आप चेक करोगे। जितने लोग भी Yes Bank के बारे में तारीफ करना चाहते हैं ना, उनमें से मुझे लगता नहीं है कि लगभग सेवेंटी परसेंट लोगों का जो अकाउंट होगा वो Yes Bank में हुआ। तो जब खुद भी Yes Bank को अकाउंट नहीं खोला तो कैसे बेनिफिट होगा भाई उनको, है कि नहीं? बस ये दूसरों को उकसा रहे हैं, क्यों? क्योंकि पब्लिक का पैसा लग जाए, डूबेगा तो पब्लिक हो जाएगा तो उनका, इस वजह से ऐसा होता है। बाकी आपकी मर्जी रहेगी भाई, देखो आपके सामने हो सकता है कि मैं गलत हूँ, बाकी ऊपर वाला सब देखता है, सबको बराबर की नज़रों से देखता है, आपकी मर्जी है। और अगर आप स्टॉक Market में नए हो, अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन करना चाहते हो तो आप अपना डीमेट अकाउंट एंजल ब्रोकिंग में ओपन कर सकते हो भाई, एलिस ब्लू में। ये इंडिया का बेस्ट ब्रोकरेज हाउसेस देखने को मिला। ज़्यादातर लोग कंफ्यूज होते हैं कहाँ डीमेट अकाउंट ओपन करना सही है, Upstox, Zerodha, Angel, Alice Blue. कम पैसे में मार्जिन यूज करके आप कहाँ ज़्यादा ज़्यादा बेनिफिट कर सकते हो। तो अपस्टॉक में आपको नॉर्मल ऑर्डर सही देखने को मिला, इंट्राडे कवर ब्रेकेड ऑर्डर सही नहीं है, जिस वजह से कंपनी का रेटिंग बैड है। उसके बाद जीरोधा एंजल के हाल चाल अगर आप देखना चाहते हो तो यहाँ पर नॉर्मल इंट्राडे तो सही है, बाकी कवर ब्रेकेड ऑर्डर सही नहीं है, जिस वजह से कंपनी का रेटिंग एक का लो है, दूसरे का एवरेज है। तीसरा में देखिए एलिस ब्लू में दो ऑप्शन है, एक गुड है, दूसरा वेरी गुड है। और यहाँ पर कम पैसे में मार्जिन यूज करके आप ज़्यादा बेनिफिट कर सकते हो। मतलब यहाँ पर सारे फीचर्स एंड फैसिलिटी आपको देखने को मिलते हैं। और यहाँ पर लगभग कंपनी को कई जगह अवार्ड भी मिला है। और आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री में ओपन होता है, वो भी लाइफ टाइम के लिए, जीवन भर के लिए। एक रुपये भी आपसे नहीं लिया जाता है मेरे भाई, एक रुपये भी नहीं लिया जाता। बाकी डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर लेते हैं। जैसे डीमेट अकाउंट आपका होगा, इस नंबर पर कॉल करके, एस एम एस व्हाट्सअप करके बोलिए, आपको टेलीग्राम चैनल में ऐड करेंगे। कोई भी समस्या, प्रॉब्लम, तकलीफ देखने को मिले तो भाई इस नंबर पर आप व्हाट्सअप करो, ये आपको चारों तरफ से हेल्प करेंगे, सही है। तो ये सपोर्ट नंबर है डीमेट अकाउंट के लिए, केवल डीमेट अकाउंट के लिए। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके आप अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं।